दोस्तों, जम्मू कश्मीर के रजौरी में जो आतंकी हमला हुआ था, चार जवान वीर गति को प्राप्त हुए और आतंकियों की इसके पीछे एक बड़ी योजना थी। इस बारे में दोस्तों आप लोगों के काफी comment आ रहे थे। कल मैंने कर्नल कोहली साहब का एक वीडियो डाला था, इसीलिए मैं ये वीडियो दोबारा अपलोड कर रहा हूं ताकि आप अपने सवाल सीधे कर्नल साहब से पूछ सकें।
दोबारा से आतंकवादी घटना हुई है जिसके अंदर हमारे पाँच जवान वीरगति को प्राप्त हुए हैं। रजौरी और poonch का एरिया दोबारा से एकदम से एक्टिव हो गया है। क्या ये एक सोची समझी रणनीति के तहत है? क्या पाकिस्तान दोबारा से इस एरिया को दोबारा से दिखाना चाहता है कि ये हॉट हो गया है? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस आ रहे हैं, क्या पाकिस्तानी आर्मी ये चाहती है कि वो जो है दोबारा से पावरफुल दिखे पाकिस्तान के अंदर? क्या वो चाहते हैं कि वो दिखाएँ कि 370 हटने के बाद भी कोई असर नहीं पड़ा है और इवन जम्मू एरिया के अंदर भी टेररिज्म की जो है वो घटनाएँ की जा सकती हैं? क्या इसमें चाइना का भी कोई हाथ है? क्या चाइना ने जो है पाकिस्तान को बोला है कि आप दोबारा से जो है इग्नाइट करिए यहाँ पे जो है टेररिज्म की activities in light of revocation of article 370? ये सब सोचने वाले प्रश्न हैं। पर एक चीज जो हम बार-बार कह रहे हैं, जब तक के इस एरिया का ओजीडब्ल्यू नेटवर्क खत्म नहीं होगा, जड़ से खत्म नहीं होगा, तब तक इस तरह के इंसिडेंट होते रहेंगे और हमारे जवान जो है वो वीर गति को प्राप्त होते रहेंगे। Suo motu prime minister's office, home minister's office white paper लाएँ, एक्स्ट्रा जो है जुडिशियल पावर्स दे के कोर्ट्स जो है वो एस्टेब्लिश किए जाएँ और फास्ट ट्रैक कोर्ट्स के अंदर इन ओजीडब्ल्यूज को सजा दी जाए, तभी जो है ऐसे इंसिडेंट्स जो हैं वो रिड्यूस होंगे। दूसरा जो है, we need to check a lot of things just before winter is coming. Infiltration is at its peak and we need to check this infiltration. अभी आने वाले समय के अंदर we need to be very very careful और सतर्क होने की जरूरत है। ये सुरनकोट का एरिया वही वाला एरिया है जहाँ पे इंडियन आर्मी ने 2002 से लेके 2004 के बीच में ऑप सर्प विनाश किया था और 200 से ज्यादा टेररिस्ट्स को मारा था। उस टाइम सारा का सारा ओजीडब्ल्यू नेटवर्क जो था, टेररिस्ट्स का नेटवर्क जो था, वो पूरा का पूरा खत्म कर दिया गया था। Maybe a massive huge large scale operation needs to be carried out in this area. एक सर्प विनाश 2 की शायद अब जरूरत है।